हेलो नमस्कार, जय हिंद। फिर से एक बार स्वागत है आपके अपने चैनल Akhilesh Study Centre में। तो साथियों, आज इस वीडियो में हम आप लोग को science में कुछ इंपॉर्टेंट चीज बताएंगे जो कि आपके बोर्ड एग्जाम के लिए काफी महत्वपूर्ण है और वो चीज हम आपको बताने वाले हैं। सोडियम को किरोसिन तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है, ये प्रश्न आपके सेंटअप में भी आए होंगे, सेंटअप एग्जाम जो चल रहा है इसमें भी आया है, तो आप समझ सकते हैं कि ये क्वेश्चन कितना इंपॉर्टेंट है। तो मेरा कहने का मतलब है कि अगर आप इस क्वेश्चन को समझ लेते हैं, बाकी लिखने की बारी में आप किसी भी तरीके से लिख सकते हैं। आप समझिए, आप समझने के अकॉर्डिंग अगर दो बात समझते हैं तो चार बात अपने मन से आप कुछ लिख सकते हैं। तो मेरा कहने का मतलब है कि क्वेश्चन को पहले समझना है फिर उनको लिखना है। तो चलिए मैं आप लोग को समझाने की प्रयास करता हूं। अगर आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखते हैं तो जरूर है कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर क्लास टेंथ की बेहतरीन तैयारी करना चाहते हैं तो आपको हमारे Akhilesh Study Centre के द्वारा एक व्हाट्सएप ग्रुप प्रोवाइड किया गया है। अगर व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं जुड़े हैं तो आप जल्दी से हमारे चैनल की कम्युनिटी में जाइए, वहां पे व्हाट्सएप ग्रुप का एक लिंक होगा, वहां से ज्वाइन हो जाइए, क्योंकि वहां पे निःशुल्क बच्चे को पीडीएफ दिया जाता है और बच्चे को तैयारी करवाया जाता है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही अच्छी इन्फॉर्मेशन थी जो हमको बताना जरूरी था, इसीलिए हम आप लोग को बता दिए हैं। और मैं आपको बताना चाहता हूं, अगर आपके लिए हम इतना कुछ कर सकते हैं तो आप मेरे लिए थोड़ा सा इस वीडियो को शेयर नहीं कर सकते हैं? जरूर करेंगे आप लोग, ऐसा हमें, ऐसा हमें उम्मीद है आप लोगों पर, आप लोग जरूर हमें सपोर्ट करेंगे। तो साथियों चलिए मैं आप लोग को सोडियम को किरोसिन तेल में डुबोकर क्यों रखा जाता है इसके बारे में हम लोग जानते हैं। तो देखिए, मैं इससे पहले आप लोग को सक्रियता श्रेणी का एक वीडियो दिए थे, ठीक है। इससे पहले हम आप लोग को एक सक्रियता श्रेणी का वीडियो दिए थे और जिसमें हम बताए थे कि कौन से तत्व सबसे अधिक अभिक्रियाशील वाला धातु है और कौन सबसे कम है, यानी सक्रियता श्रेणी, श्रेणी में हम इसके बारे में अच्छी तरीके से बात कर लिए थे, ठीक है। अगर वो वीडियो नहीं देखे हैं तो हम इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में हम इसका लिंक दे देंगे, वहां से उस वीडियो को अगर देख लेते हैं तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से समझ में आ जाएगा। उसमें हम क्या बोले थे, एक ट्रिक भी दिए थे और वह ट्रिक था कानाकार मांगे अल्टो जन फरारी प्रभु है क्यों हजूर आ जाओ। इसका मतलब आपको उसी वीडियो में समझ में आएगा कि काना कार मांगे अल्टो जन फरारी प्रभु है क्यों हजूर आ जाओ, ये क्या है, इसका मतलब क्या मतलब होता है, इनके बारे में आपको उस वीडियो में जानकारी मिलेगा। आप जल्दी से उस वीडियो को देखें, ठीक है। तो देखिए, सोडियम हुआ, पोटेशियम हुआ, ये सबसे जो, ये सब चीज जो है ना सबसे अधिक अभिक्रियाशील वाला धातु है। अगर ये सब चीज को अगर खुली वायु में रख देते हैं तो ये तुरंत जो है आग पकड़ लेती है, ऑटोमेटिक ये आग पकड़ लेगी। इसीलिए जो हाँ सोडियम, पोटेशियम, लिथियम को हम लोग किरोसिन तेल में डुबोकर रखते हैं। और मैं आप लोग को बता देना चाहूंगा कि वह कौन कौन से धातु हैं जिनको हम आसानी से चाकू से काट सकते हैं। तो आपको इसका जवाब देना है सोडियम, पोटेशियम और लिथियम। सोडियम, पोटेशियम और लिथियम, ये तीन धातु हैं, इनको हम आसानी से चाकू से काट सकते हैं। तो देखिए अगर सोडियम पोटेशियम को खुली वायु में रख देते हैं तो वो ऑटोमेटिक जो है आग पकड़ लेती है, ठीक है। इसीलिए हम सोडियम, पोटेशियम और लिथियम को किरोसिन तेल में डुबोकर रखते हैं ताकि वो आग ना पकड़े। जिस तरीके से हम आप लोग को समझाए हैं सेम टू सेम उसी तरीके से हम उसी अंदाज में हम इस परिभाषा को लिखे हैं। तो आइए हम लोग परिभाषा को भी जान लेते हैं। परिभाषा में क्या है, सोडियम सक्रिय धातु है जो वायु में उपस्थित ऑक्सीजन से क्रिया करके सोडियम ऑक्साइड बनाती है। देखिए हवा से क्या करती है, क्रिया करके सोडियम ऑक्साइड बनाती है। यह पानी से क्रिया कर साइड्रो सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, पानी से क्रिया करके क्या बनाती है, सोडियम हाइड्रोक्साइड तथा हाइड्रोजन उत्पन्न करती है। वायु में खुला छोड़ देने पर इसमें आग पकड़ लेती है, इसलिए इसे किरोसिन तेल में डुबोकर सुरक्षित रखते हैं। तो ये हो जाएगा आपका पूरा का पूरा आंसर। अगर इसकी पूरी पीडीएफ जो कि लिखा हुआ पीडीएफ में मिलेगा, ये आपको हैंड राइटिंग है लेकिन आपको वहां पर जो है टाइप किया हुआ मिलेगा, ठीक है। जल्दी से आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ जाइए, आपको पूरी की पूरी पीडीएफ एक साथ ही दी जाएगी। बस आप लोग हमारा सपोर्ट करते रहिए, आप लोग को मैं जरूर सपोर्ट करूंगा एग्जाम तक। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं, मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू।